वेल्कम बाक टू माई चैनल आज के इस वीडियो में गल्स ट्राउजर ग्रेडिंग सीखेंगे सारे मेजरमेंट्स जो है मिलिमीटर्स में है स्केल में सेंटीमीटर के अंदर जो 10 सब पार्ट्स होते हैं उनको मिलिमीटर्स कहते हैं सारे measurement मैंने scale में दिखाए हुए हैं केबल एक measurement 35 mm मेरा इस पूरी picture में आया नहीं तो पहले मैंने 25 mm और फिर प्लस 10 mm लिया तो measurement पूरा हो गया trouser के front और back part को इस तरह से trace कर लेंगे और फिर grading शुरू करेंगे से पहले back part में उपर की तरफ जो crotch के उपर का portion है waist पे 8 mm उपर लेंगे dart के उपर भी 8 mm लेंगे दुबारा dart के उपर 8 mm लेंगे और यहां पर भी 8 mm लेंगे उपर की तरफ अब इस point से 2 mm बाहर की तरफ लेंगे और यहां से भी 2 mm बाहर की तरफ लेंगे इस पे हम लिख देते हैं 2 mm यह यहां पर 8 mm डार्ट के उपर भी 8 mm इधर भी 8 mm और उपर भी 8 mm और इस तरफ भी हम 2 mm बाहर आये थे अब हिप लाइन से भी 2 mm उपर की तरफ जाएंगे यहां लिख देते हैं 2 mm अब इधर भी हिप लाइन से 2 mm उपर की तरफ लेंगे और लिख देते हैं 2 mm इस तरह से हमारी हिप लाइन तोड़ी उपर हो गई अब इस पॉइंट से बाहर की तरफ हम 2.5 mm लेंगे दूसरी साइट में 2.5 की जगे हम 5 mm बाहर करेंगे अब क्रोच में बाहर की तरफ 5.5 mm लेंगे अब नी लाइन ड्रॉ करेंगे नी लाइन से नीचे की तरफ 17.5 mm डाउन आएंगे और नी लाइन से ही बाहर की तरफ 2.5 mm बाहर आएंगे इसी तरह दूसरी साइट भी नी लाइन से नीचे की तरफ 17.5 mm जाएंगे और नी लाइन से ही बाहर की तरफ 2.5 mm मार्क करेंगे अब बाटम में बाहर की तरफ 2.5 mm आएंगे इस साइट दोनु साइट पे 2.5 mm आएंगे और नीचे की तरफ हम 35 mm जाएंगे 35 mm लिख देते हैं अब हमारी बैक पार्ट की ग्रेडिंग हो चुकी है अब हम पैंसिल से इसको जो जो पॉइंट्स बाहर हमारे निकले हैं उन सब को हम आपस में मिला देंगे तो हमारे बैक पार्ट की ग्रेडिंग हो जाएगी हमें 8 mm डार्ट के इस पॉइंट से भी उपर की तरफ बढ़ाना था इस पे लिख देते हैं और इसको इस पॉइंट को मैच कर देंगे हम डार्ट बना देंगे नई वाली डार्ट बन जाएगी अब ये हमारे बैक पार्ट की ग्रेडिंग हो गई है मैं किस तरह से इन पॉइंट को मिला रही हूँ आप ध्यान से देखे और फिर इसके बाद हम गर्ल्स ट्राउजर की फ्रेंट पार्ट की ग्रेडिंग करेंगे हमें ग्रेडिंग की जरुवत एक साइज अप करने के लिए जरुवत पड़ती है और एक साइज कम भी करना हो तो भी हमें ग्रेडिंग आनी चाहिए इससे हमारा काफी टाइम सेव हो जाता है अब फ्रेंट पार्ट की ग्रेडिंग करेंगे तो वेस्ट से शुरू करते हैं सबसे उपर टॉप पॉइंट पे हम लेंगे 8 mm मेजर करेंगे इसी पॉइंट से बाहर की तरफ 3 mm आएंगे अब हिप लाइन से उपर की तरफ आएंगे 2.5 mm और बाहर की तरफ आएंगे 5 mm अब नी लाइन में नी लाइन ड्रॉ करके जाएंगे 17.5 mm और बाहर की तरफ आएंगे 2.5 mm बॉटम में बाहर की तरफ 2.5 आएंगे और बॉटम में ही नीचे की तरफ 35 mm आएंगे इसी तरह दूसरी साइट भी बाहर की तरफ 2.5 mm नीचे की तरफ 35 mm इनको मिला देंगे आपस पे अपनी लाइन में नीचे की तरफ 17.5 mm बाहर की तरफ 2.5 mm क्रोच लाइन पे बाहर की तरफ लेंगे 5 mm अब हिप लाइन से उपर की तरफ 2 mm लेंगे और बाहर की तरफ 3 mm इस साइड ये 2.5 mm नहीं है 2 mm है मैंने गलती से लिख दिया अब इसी तरह वेस्ट पे बाहर की तरफ लेंगे हम 2 mm और उपर की तरफ लेंगे हम 8 mm इसी तरह डार्ट के उपर भी 8 mm लेंगे दूसरी साइड भी 8 mm लेंगे और इस पॉइंट से भी उपर की तरफ 8 mm लेंगे और फिर इस पॉइंट से डार्ट को मैच कर देंगे ये हमारी निउ डार्ट तयार हो गई है और अब इन सारे पॉइंट्स को हम पैंसिल से इस तरह से जो भी बाहर निकले हैं पॉइंट्स इस तरह से shape देंगे तो हमारे front part की भी grading हो गई है तो इस तरह से front और back part की हमने grading की है girls trouser के लिए I hope friends ये video आपको help करेगा और अच्छा लगा होगा आपको ये video आपका बहुत बहुत thanks आप मेरे video को पसंद आया है तो like करे, share करे and subscribe करे तो हमारा girls trouser की grading हो गई है take care, bye bye